आज हम bacteria का जो क्लासिफिकेशन है वो हमने Temperature के बेसिस पे किया है। कुछ जो bacteria होते हैं जो हार्श से हार्श इन्वायरमेंट में रह पाते हैं ज़्यादा से ज़्यादा Temperature में, और कुछ उससे कम और कुछ से कम, कुछ बहुत से जो कम Temperature होती है यानी Temperature बहुत डाउन हो जाती है उसमें भी सब सर्वाइव कर पाते हैं। तो इसी बेसिस पे यानी कि इसका जो Temperature का जो रेंज है, या इस यूँ कहें कि Temperature के बेसिस पे bacteria को अलग-अलग कैटेगरीज में कैटेगराइज किया गया है। और उसमें से अगर कैटेगरीज का हम नाम देखें तो मेनली तीन कैटेगरीज आता है। पहला कैटेगरी का नाम है मीसोफिलिक bacteria, दूसरे का नाम है साइक्रोफिल्स और तीसरे का नाम है थर्मोफिल्स। इस तरह से तीन ऐसे कैटेगरी बन जाती हैं जो bacteria Temperature के बेसिस पे क्लासीफाइड किए गए हैं, यानी कि तीन ऐसे ग्रुप बन जाते हैं जिसमें जितने भी Temperature से रिलेटेड जो bacteria है जो हार्श एनवायरनमेंट में, हार्श Temperature में, हाई ग्रेड सेंटीग्रेड Temperature हो और लो ग्रेड Temperature हो, उसमें भी वो सर्वाइव कर ला कर जाते हैं। तो देखते हैं कि कौन सा bacteria या किस ग्रुप का कितना रेंज है वो समझते हैं। मीसोफिलिक bacteria जो होते हैं वो ग्रो करते हैं 25 से लेके 40 डिग्री 40 डिग्री सेंटीग्रेड Temperature में, यानी 25 से लेके 40 डिग्री सेंटीग्रेड अगर Temperature रहेगा तो इस रेंज में जो ग्रो करने वाले bacteria होते हैं उन उस कैटेगरी का नाम है मीसोफिलिक bacteria. और इस ग्रुप में ग्रो करने वाले bacteria का एक कैरेक्टरिस्टिक्स यही है कि ये पैथोजेनिक होते हैं, आम तौर पे पैथोजेनिक होते हैं, यानी जो भी एक हमारी बॉडी में बीमारी पैदा करने वाले कोई bacteria है तो उस bacteria का जो Temperature है जिसमें वो सर्वाइव करते हैं या ग्रो करते हैं या मल्टीप्लाई करते हैं वो 25 से लेके 40 डिग्री डिग्री सेल्सियस Temperature जो होती है इसी रेंज में नॉर्मल वो लाई करते हैं जो पैथोजेनिक होते हैं। दूसरा का नाम है साइक्रोफिल्स। साइक्रोफिल्स वो bacteria है जो 60 डिग्री से लेके 28 डिग्री Temperature के बीच में लाई करते हैं, यानी मिनिमम 7, इससे नीचे जाने पर वो मर जाते हैं, और मैक्सिमम 28, यानी 7 से लेकर 28 के बीच में होते हैं। और ये नॉन पैथोजेनिक होते हैं, आम तौर पे नॉन पैथोजन पैथोजेनिक होते हैं। और ज़्यादा से ज़्यादा अगर ये कुछ नुकसान करते हैं तो फूड स्पॉइलेज कर सकते हैं, यानी कि खाना को आपका ख़राब कर सकते हैं, खाने को बासी बना सकते हैं, उसके अंदर से बदबू आना, खाने के अंदर का जो टेस्ट है, जो स्मेल है उसका चेंज कर सकता है ये, ठीक है। लेकिन ये पैथोजेनिक नेचर के नहीं होते, जो 60 डिग्री से लेके 28 डिग्री सेल्सियस के बीच में जो ग्रो करते हैं। तीसरा है थर्मोफिल्स। थर्मोफिल्स वो bacteria है जो हाई डिग्री Temperature है उसमें भी, भी ये सर्वाइव कर जाते हैं, यानी 55 से लेकर अट्ठाईस अस्सी डिग्री सेंटीग्रेड Temperature में भी ये सर्वाइव कर जाते हैं। ये वो bacteria होता है, ठीक है। तो इस तरह से तीन कैटेगरी बन जाता है bacteria का, एक वो जो एक एवरेज में सर्वाइव करता है, एक वो जो एक लो लो ग्रेड Temperature में सर्वाइव करता है, यानी 7 से 28, फिर 25 से 40 और फिर 55 से लेके 80 डिग्री सेल्सियस, ठीक है।
अगर हम बात करें कि bacteria के ऊपर जो हीट है उसका क्या इफेक्ट पड़ता है, तो इसका जो इफेक्ट होता है ये दो तरीके का होता है। हीट में अगर बात करें, हीट में अगर देखा जाए तो दो तरीके का हीट बन जाता है, जिसके अंदर नमी मिला हो, मॉइस्चर मिला हो, भाप मिला हो, तो वो वो वाला हीट, और एक ऐसा हीट जिसमें अंदर कोई नमी ना हो, कोई मॉइस्चर ना हो, that means dry heat. Moisture वाला जो हीट होता है जिसको मोस्ट हीट बोलते हैं, वो हीट अधिकतर क्या करता है bacteria के अंदर, ये कोagulation करता है और डिनेचुरेशन करता है प्रोटीन का। यानी कि bacteria का जो प्रोटीन होता है उसको कोagulate एक जगह इकट्ठा करके और फिर उसको डीनेचर कर देता है, दैट मीन्स उसको तोड़ देता है, ब्रेक डाउन कर देता है। ड्राई हीट अगर उसको दिया जाता है तो ड्राई हीट देने का मतलब है कि ड्राई हीट से उसके अंदर ऑक्सीडेशन आती है और चेयरिंग होती है। ऑक्सीडेशन और चेयरिंग से उसके अंदर केमिकल रिएक्शंस होते हैं और फिर फाइनली वो ब्रेक डाउन कर जाता है। तो हीट आप उसको ड्राई हीट दे चाहे मोस्ट हीट हीट दे, उस दोनों तरह से, दोनों हीट से bacteria मर जाते हैं। इसीलिए जब bacteria को आ, कोई ऐसा चीज़ जो इंस्ट्रूमेंट हो या कोई ड्रेस हो या कोई ऐसा चीज़ जिसको हमें स्टेराइल करना पड़ता है, तो उसको स्टेराइल करने के लिए क्या करना होता है, वही गर्म किया जाता है। या तो पानी में उबालते हैं या फिर सिंपल किसी ऐसे गर्म चीज़ पे रखते हैं। क्यों ऐसा रखते हैं? क्योंकि दोनों तरह से bacteria में अलग अलग तरह से होता है। अगर पानी में उबालते हैं तो उसके अंदर जो मोस्ट हीट है, यानी गर्म जो हीट है, उबला हुआ जो हीट रहेगा, जिसके अंदर भाप मिला रहेगा, मॉइस्चर मिला रहेगा, वो वाला हीट प्रोटीन के जो bacteria का जो प्रोटीन होगा उसको कोagulate करेगा, इकट्ठा करेगा और फिर उसको तोड़ देगा। और अगर सूखी हीट, ड्राई हीट जिसके अंदर पानी नहीं है, तो वो क्या करेगा, उसमें ऑक्सीडेशन और शेयरिंग प्रोड्यूस करेगा। इसके कारण से उसके अंदर उसके केमिकल रिएक्शंस होंगे और फाइनली उसका सारा चीज़ बिखर जाएगा, टूट जाएगा और bacteria की डेथ हो जाती है। तो इस प्रकार से ये temperature का bacteria के ऊपर क्या असर पड़ता है हमें मालूम चल जाता है। और temperature के बेसिस पे bacteria को कितने रूप में क्लासीफाई किया गया, कितने कैटेगरीज में bacteria कैटेगराइज किए हुए उसके बारे में पता चलता है। अगले वीडियो में मैं आपको किसी और बेसिस पे जो bacteria को जो क्लासीफाई किया गया है वो लेकर आऊँगा और वो बताऊँगा। तब तक के लिए शुक्रिया।